नमस्कार एक question आया है जिसमें एक मदर ने पूछा है कि मेरा बच्चा बहुत जूट बोलता है उसकी इस आदत को कैसे छुड़ाया जाए बहुत important question है और इस तरह के questions आए दिन आते हैं और हम सब लोग इस तरह के questions को आए दिन face करते हैं बच्चा जूट बोलता है तो पहले हमें ये समझना पड़ेगा कि जूट बोलने की बज़य क्या है किस कारण से बच्चा जूट बोल रहा है उसके लिए सबसे पहले आप अपने आसपास के environment में अपने परिवाद में देखें कि क्या सच बोलने को हम incentivize करते हैं या नहीं और जूट बोलने पर या हम punishment देते हैं तो जहां punishments मिलते हैं जहां हर चीज़ पर रेप्रिमेंट किया जाता है हर चीज़ पर बच्चे के ऊपर चीखना चिलाना होता है वहां बच्चा जनरली जूट बोलना शुरू कर देता है जहां जिन घरों में ट्रांसपेरेंशी नहीं ह होती है वहां भी बच्चे जूट बोलते हैं और जूट बोलना सीख जाते हैं पैरेंट्स के लिए बहुत आसान एक काम बच्चे का जूट छोड़ाने का यह है कि पहले परिवार का हलका खुलका environment त्यार करें और बच्चे को मौका दें वह अपनी बात को चाहे गलत बात ह सही चाहे वो किसी बात से डरा हुआ हो या उससे कुछ गलती हो गई हो वो अपनी बात को खुलके आपके सामने रख सके यह confidence जब आप बच्चे को दे देंगे तो बच्चा जूट बोलना अपने आप दीरे-दीरे कम कर देगा जूट बोलने के पीछे की जो परिस्तितिया हैं आपको उनका इलाज करने की जरूरत है बच्चा बखुद खुद बखुद ठीक हो जाएगा जूट कोई बच्चा बोलना नहीं चाहता कोई बच्चा बच्चपन से जूट बोलना सीख के नहीं आता जर्म से कोई बच्चा जूट नहीं सीखता मगर परिस्तितियां कई बार बच्चे को जूट बोलने के लिए प्रेदित करती हैं आपको उन परिष्थितियों का इलाज करना है बच्चा अपने आप ठीक हो जाएगा बच्चों को जब स्कूल में एक्जाम के मार्क्स मिलते हैं कम मार्क्स आने पर बच्चा पैरेंट्स को नहीं दिखाता है या कुछ जूट बोल देता है ऐसी situation में जहां parents receptive हैं और ये देखते हैं कि कोई बात नहीं इस वार तुमारे marks कम आये मगर अगली बार अच्छे से तयारी करना उस बच्चे को यदि motivate करते हैं तो बच्चा जूट नहीं बोलता वो बच्चे जूट बोलने लग जाते हैं जहां उनको मालूम है कि यदि मेरा एक नंबर भी कम आया है तो मुझे घर पे जाने के बाद डांट पड़ेगी इसलिए वो जूट बोलते हैं तो जूट बोलने का बच्चे का मकसद है या जो उसकी मजबूरी है उसका इलाज कर दीजे जूट अपने आप छूट जाएगा बच्चे को एक ऐसा एन्वार्मेंट दे जहां अपनी बात को बहुत साफ तरीके से आपके साथ वो शेयर कर सके और जब आपको लगे कि उसमें कुछ गलत किया है तो उसको ये रियलाइज नहीं कराएं कि तू गलत है मगर ये रियलाइज कराएं कि तू तो अच्छा है पेसेंस रखें बहुत जल्दी आपका बच्चा जूर बोलना छोड़ देगा जन्यवाद